नमस्कार दोस्तों, स्वागत करता हूँ एक बार फिर से आपके अपने चैनल वी डबल आई सी में, और मैं अमित कुमार सोनी सभी व्यूअर्स का एक बार फिर से लेटेस्ट अपडेट और नई जानकारी के साथ चैनल पर हार्दिक हार्दिक अभिनंदन करता हूँ, स्वागत करता हूँ। दोस्तों, अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है चैनल को, सब्सक्राइब जरूर कर लें। लेटेस्ट अपडेट लगातार आ रही हैं, नोटिफिकेशन के माध्यम से मिलती रहें तो बेल आइकॉन पर प्रेस करना बिल्कुल ना भूलें। शेयर भी कर दें अधिक से अधिक वीडियो को, और पसंद आता है तो लाइक करें। दोस्तों, आज के वीडियो में हम बात करने वाले हैं ओबीसी आरक्षण के संबंध में एक अच्छी खबर की। दोस्तों, मैं आप लोगों को वह जानकारी बताऊं, इससे पहले मैं स्पष्ट कर दूं कि जो भी जानकारी वीडियो के माध्यम से प्रोवाइड की जाती है वह सोशल मीडिया, प्रिंट मीडिया और जो प्रश्न किए जाते हैं अभ्यर्थियों के द्वारा और साथ में ही राजनेताओं के, मंत्रियों के, सांसदों के, विधायकों के बयानों पर आधारित होती है, और साथ में ही जिस सोर्स से भी ये मेंशन होता है वो भी इसमें दिया हुआ होता है। इसलिए किसी भी प्रकार से वीडियो को अन्यथा ना लें और इसको एक जानकारी के आधार पर, एक न्यूज़ के आधार पर ही लिया जाए। चलिए दोस्तों, अब हम आते हैं अपनी बात पर कि ओबीसी आरक्षण के लिए काफ़ी खुशखबरी वाली जानकारी ये हो सकती है कि केंद्र सरकार सदनों में एक विधेयक पास करने वाली है जिसमें राज्यों को अधिकार दिए जाएंगे कि वह सूची बना सके और ओबीसी वर्ग की पहचान कर सके, और इससे सभी राज्यों को फायदा होगा। और मध्य प्रदेश में भी निश्चित रूप से दोस्तों जो परेशान हो रहे हैं ओबीसी के कैंडिडेट कि चौदह प्रतिशत आरक्षण दिया गया है और तेरह प्रतिशत पर होल्ड कर दिया गया है, तो उनके लिए भी आगे आने वाले समय में अच्छी खबर ये हो सकती है। तो आइए दोस्तों जानते हैं कि केंद्र सरकार ने किस प्रकार का निर्णय लिया है, क्या है एक सौ दोवां संविधान संशोधन, सुप्रीम कोर्ट ने इसके संबंध में क्या कहा था और आगे मध्य प्रदेश में किस प्रकार से परिवर्तन हो सकता है। तो आइए दोस्तों जानते हैं इन सब से संबंधित सभी जानकारी इस न्यूज़पेपर की कटिंग के माध्यम से और साथ में ही पूरी डिटेल में। देखिए दोस्तों, आपके सामने एक न्यूज़पेपर की कटिंग है और इसमें जो हेडिंग है कि ओबीसी की पहचान का राज्यों को फिर दिया जाएगा अधिकार और इसी सत्र में आएगा बिल। उसके बाद में जो अहम फैसले लिए गए वो हैं कि राज्यों का अधिकार बहाल करने के लिए केंद्र सरकार ने चुना संसद का रास्ता। सुप्रीम कोर्ट ने राज्यों की ओर से ओबीसी की पहचान करने को बताया था गलत। आइए दोस्तों देखते हैं कि पूरी जानकारी क्या है। तो जैसा कि आप ये देख पा रहे हैं कि ये एक वेब न्यूज़ है और इसमें है कि ओबीसी के आरक्षण पर राज्यों को मिले अधिकार बहाल होंगे। केंद्र सरकार ने इसके लिए अब संसद का रास्ता चुना है। इसे लेकर बुधवार को कैबिनेट में विधेयक को लाने की तैयारी है। वहां से मंजूरी के बाद इसे संसद के चल रहे मानसून सत्र में पेश किया जाएगा और इस विधेयक को संसद के दोनों सदनों से अगले एक दो दिनों में ही पारित करने की योजना है।
अब दोस्तों, संसद का रास्ता क्यों चुना गया उसके बारे में भी कारण है कि केंद्र सरकार ने यह कदम सुप्रीम कोर्ट के उस फैसले के बाद उठाया है जिसमें ओबीसी की पहचान करने और सूची बनाने के राज्यों के अधिकार को अवैध बताया था। अब दोस्तों, हमको मालूम है कि जो मराठा आरक्षण चला था उसमें किस प्रकार से ओबीसी के विरुद्ध जो फैसला दिया था कोर्ट ने, इस आरक्षण को मान्य नहीं किया जाएगा क्योंकि 50% की लिमिट को ये क्रॉस कर रहा है। और वहीं पर यह बात निकल करके आई थी कि 102वें संविधान संशोधन राज्य सरकारों को अधिकार नहीं देते हैं कि वह जाति के आधार पर सूची बनाए। सुप्रीम कोर्ट का यहां पर कहना था कि 102वें संविधान संशोधन के बाद राज्यों को सामाजिक व आर्थिक आधार पर पिछड़ों की पहचान और अलग से सूची बनाने का कोई अधिकार नहीं है। जैसा कि मैंने आप लोगों को पहले बताया, सिर्फ केंद्र ही ऐसी सूची बना सकता है और वही सूची मान्य की जाएगी। और दोस्तों, जभी से ये स्थिति जो है खराब होती चली गई। अब दोस्तों, कोर्ट के इस फैसले के बाद एक नया विवाद खड़ा हो गया था, क्योंकि मौजूदा समय में ओबीसी की केंद्र और राज्यों की सूची अलग-अलग है। राज्यों की सूची में कई ऐसी जातियों को रखा गया है जो केंद्रीय सूची में नहीं है, और इसलिए आपस में जो एक तरह का कंप्रोमाइज होना चाहिए था, आपस में जो सिमिलरिटी होना चाहिए थी, वो उसमें नहीं थी। तो केंद्र इस मामले को लेकर इसलिए भी सतर्क है क्योंकि राज्य की सूची के आधार पर ही कई ऐसी पिछड़ी जातियां हैं जो राज्य की सरकार नौकरियों और उच्च शिक्षण संस्थानों के दाखिले में आरक्षण का लाभ पा रही हैं। ऐसे में सुप्रीम कोर्ट का फैसला लागू होने से इन जातियों को नुकसान होने का खतरा है। अब दोस्तों, यहां पर ओबीसी की बात आ जाती है तो इसमें जोखिम नहीं लेना चाहती केंद्र सरकार कि आरक्षण जैसे संवेदनशील मामले में केंद्र सरकार किसी भी तरह का कोई जोखिम नहीं लेना चाहती है। यही वजह है कि सरकार ने सुप्रीम कोर्ट का फैसला आने के बाद ही साफ कर दिया था कि वह इससे सहमत नहीं है, वह राज्यों को उसके अधिकार वापस देगी। और दोस्तों, राज्यों के अधिकार को वापस मिलने के बाद सभी राज्यों में परिस्थिति बिल्कुल चेंज हो जाएगी। मध्य प्रदेश में भी निश्चित रूप से दोस्तों जो 27% का जो दिया गया है आरक्षण वो लागू किया जा सकता है, क्योंकि अभी की जो कंडीशन है वो है हाईकोर्ट के निर्णय ने, जो कि 14% दिया गया, 13% पर होल्ड करने का निर्णय है, जिससे काफ़ी कुछ बेमनस्ता फैल रही है आपस में जनरल कैंडिडेट्स के मध्य में, ओबीसी के मध्य में। तो इस प्रकार से दोस्तों ये चीज़ नहीं होना चाहिए, देश के लिए, प्रदेश के लिए ठीक नहीं है। तो इसी सबको दूर करने के लिए विधेयक लाए जाने की बात कही है। अब दोस्तों, जो सामाजिक न्याय एवं अधिकारिता मंत्रालय के मंत्री हैं वीरेंद्र कुमार, उन्होंने भी अधिकारियों के साथ सबसे पहले इस मुद्दे पर मंत्रणा की, साथ ही कानूनी विशेषज्ञों और पीएमओ से मशवरा करने के बाद विधेयक को अंतिम रूप दिया। चलिए दोस्तों, ये तो हुई विधेयक लाने की तैयारी और निश्चित रूप से ये संसद में लाया जाएगा और पास भी कर दिया जाएगा।
अब दोस्तों जो ये निकल करके आई है तो थोड़ा सा हम इसकी हिस्ट्री की यदि बात करें तो केंद्र की याचिका को सुप्रीम कोर्ट ने खारिज कर दिया था। केंद्र सरकार ने मराठा आरक्षण पर सुनवाई के दौरान, जैसा कि सभी लोग जानते हैं कि सुप्रीम कोर्ट से दिए गए फैसले के खिलाफ पुनर्विचार याचिका दायर की थी और इसे कोर्ट ने खारिज भी कर दिया था तथा इसके बाद सरकार ने यह कदम उठाया है। ओबीसी की केंद्रीय सूची में मौजूदा समय में करीब 2600 जातियां शामिल हैं और दोस्तों इतनी बड़ी संख्या में शामिल होना ओबीसी वर्ग का और जो कि राजनीतिक दृष्टि से भी ठीक नहीं है, तो केंद्र सरकार को निश्चित रूप से इसमें ठोस कदम उठाना चाहिए और यदि विधेयक पास हो जाता है तो मध्य प्रदेश में भी निश्चित रूप से इसका फायदा जरूर मिलेगा। और दोस्तों जैसा कि शिक्षा मंत्री जी ने भी कहा था कि ये 27% पर ही हम भर्ती करेंगे, तो वहां पर ये वाली बात भी सत्य होते हुए दिखाई देती है। तो दोस्तों आज के लिए इतना ही और निश्चित रूप से एक पॉजिटिव खबर आएगी, जल्द ही आएगी। मिलते हैं अगले वीडियो में। चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।